Good morning students. Welcome you all to this video in which we will be solving the date sheet, the worksheet of Directorate of Education and it is of date 5th August. जी हाँ, 5 अगस्त 2020 की WORKSHEET को सॉल्व करेंगे। तो आपकी जो पहली WORKSHEET है बच्चों वो आज है साइंस की WORKSHEET। तो बच्चे लोग शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। यहाँ लिखेंगे अपना नाम, यहाँ लिखेंगे अपनी क्लास टीचर का नाम। हम शुरू करते हैं आज की WORKSHEET। Acid bases and salts के ऊपर आज की WORKSHEET है। पिछली कुछ WORKSHEET से हम एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स को अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं। पहले हमने एसिड्स को डिस्कस किया था, फिर बेसिस को, फिर सॉल्ट्स को। आज की WORKSHEET में हम सॉल्ट्स को डिस्कस कर रहे हैं। कौन-कौन सी salts? Bleaching powder, baking soda और वॉशिंग सोडा को। तो ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर का केमिकल फॉर्मूला होता है C A O C L two और नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। ये कब बनता है? It by the action of chlorine gas on dry slaked lime. Calcium hydroxide C A O H whole twice था, इसमें क्लोरीन गैस जब डालते हैं तो C A O C L two आपको मिलता है। ये जो सब्सटेंस है इसी को कहते हैं ब्लीचिंग पाउडर। ये पेल येलोइश पाउडर होता है। It gives a strong smell of chlorine and it is soluble in water. पानी में भी घुल जाता है और क्लोरीन की बहुत तेज़ महक आती है इसके अंदर। अगर यूजेस की बात करें तो it is used for bleaching cotton, linen in textile industry, for bleaching wood pulp in paper industry and for bleaching washed clothes in laundry. Laundry में कपड़ों को धोते समय इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो लकड़ी का पल्प होता है पेपर इंडस्ट्री में, पेपर को सफ़ेद बनाने के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। और कपड़े की इंडस्ट्री में जहां आपने देखा होगा कॉटन के कपड़े बिल्कुल सफ़ेद एकदम कड़क कपड़े आपके पास जब नए नए कपड़े आते हैं तो वो भी इसी ब्लीचिंग पाउडर की वजह से आते हैं। आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ it is used as an oxidising agent in chemical industries and for disinfecting drinking water. जो ड्रिंकिंग वाटर है उसको भी साफ करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। फिर आता है आपका baking soda and baking powder. तो बेकिंग सोडा का केमिकल नेम होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और फॉर्मूला होता है N A H C O three. ये कैसे बनता है? It is produced using sodium chloride, मतलब नमक। नमक में पानी और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अमोनिया डालते हैं, जिससे आपको मिलता है N A H C O three, जो कि होता है बेकिंग सोडा। अगर इस बेकिंग सोडा में टार्ट्रिक एसिड डाल दें, यानी baking powder is usually a mixture of sodium hydrogen carbonate and tartaric acid, तो आपको मिल जाएगा बेकिंग पाउडर। ये बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा वही हैं जिनका आपकी मम्मी किचन में बहुत ज़्यादा उपयोग करती हैं खाना पकाने के लिए। इससे खाना जल्दी पक जाता है। और यूजेस क्या-क्या होते हैं उसके? बेकिंग सोडा के क्या यूजेस हैं? तो पहला तो यही कि बेकिंग पाउडर बनाने में यूज़ होता है।
Used as an anti acid, तो अगर एसिडिटी हो जाएगी तो उसको यूज़ कर सकते हैं, चुटकी को पानी में डाल के आप पी लीजिए। Use to make soda acid fire extinguisher, क्योंकि ये सोडा जो है इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है तो इसको सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर में भी इस्तेमाल करते हैं। Used for making crispy pakoras, pakora मतलब खाने की चीज़ें बनाने के लिए इसको उपयोग करते हैं। जानता हूँ आप सबका खाने का मन करने लग गया होगा। Added in food for faster cooking, तो किचन में इसको यूज़ करते हैं, इससे खाना जल्दी पक जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है आपके पास वॉशिंग सोडा। तो वॉशिंग सोडा का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो होता है N A two C O three dot ten H two O. ये sodium carbonate and ten mole of water भी कहलाता है। इसे कैसे बनाते हैं? ये नमक जो होता है सोडियम क्लोराइड, उसके साथ बेकिंग सोडा को हीट करते हैं और रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ सोडियम कार्बोनेट, जो सोडियम कार्बोनेट बनता है उसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स को ऐड कर देते हैं, क्रिस्टलाइजेशन वापस कर देते हैं। तो देखिए N A H C O three था, इससे बना N A two C O three plus H two O plus C O two, और बाद में ये जो N A two C O three जो यहाँ बना इसमें वाटर डाला तो बन जाता है क्रिस्टलाइज्ड सॉल्ट। यूजेस की बात करें तो इसको borax, it used in the manufacture of borax बनाने के लिए, glass, soap and paper industries, cleaning agent and for removal of permanent hardness of water. जो बोरिंग का पानी होता है उसका खारापन हटाने के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। वहाँ नाम वॉशिंग सोडा है तो वॉशिंग के पर्पज़ के लिए तो यूज़ करते ही हैं। चलिए बच्चों, WORKSHEET तो हो गई है, क्वेश्चन आंसर्स भी डिस्कस कर लेते हैं लगे हाथों। तो पहला क्वेश्चन है, write the chemical name and formula of baking soda and washing soda. देखिए वॉशिंग सोडा तो यहीं सामने दिख रहा है, ये रहा फॉर्मूला और साथ में लिखा हुआ है उसका नाम। अगर बात करें, ये आपके वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला हो गया, फटाफट लिख लीजिए, फिर बेकिंग सोडा का फॉर्मूला दिखाता हूँ। चलिए आपने लिख लिया होगा, तो बेकिंग सोडा का तो हो गया, वॉशिंग सोडा का हो गया, बेकिंग सोडा देखते हैं। ये रहा आपका बेकिंग सोडा का फॉर्मूला, केमिकल नाम और केमिकल फार्मूला, बेकिंग सोडा, पहला आंसर। फटाफट लिख लीजिए, देखिए छोटे-छोटे आंसर्स हैं आपके आपकी साइंस की WORKSHEET के। तो आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, how is washing soda synthesised. तो ये लिखा है वॉशिंग सोडा सिंथेसाइज्ड, ये पूरा आपका आंसर है। तीन स्टेप लिखे हैं, सोडियम क्लोराइड से heating baking soda, recrystallisation of sodium carbonate, और दोनों केमिकल रिएक्शन है। ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। फिर थर्ड क्वेश्चन में पूछता है what is the difference between baking soda and baking powder, कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में क्या डिफरेंस है। तो सेकंड क्वेश्चन आपने नोट डाउन कर लिया, आगे बढ़ रहा हूँ मैं।
ये बिल्कुल आपके सामने आ गया बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर का डिफरेंस। टेबल फॉर्म में आपको ऑलरेडी दे रखा है, ऐसी की ऐसी टेबल अपने पास उतार लेना। बेकिंग सोडा आपको सिंपल बता दूं कि baking soda sodium hydrogen carbonate होता है, जब इसमें टार्टरिक एसिड मिलाते हैं तो बेकिंग पाउडर बन जाता है। कर लीजिए अपना आंसर नोट डाउन। ये आपका है थर्ड क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, name and write the formula of chemical which is pale yellow in colour and gives colour of chlorine. तो फोर्थ क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, C A O C L two, जो कि होता है ब्लीचिंग पाउडर। यही वो सब्सटेंस है जिसमें पेल येलो कलर दिखता है और यही क्लोरीन की स्मेल देता है। फिर लिखा है the chemical used to kill germs in washing soda, is it true statement, clarify. No, ये तो गलत है। क्यों गलत है? Because इसके लिए क्या यूज़ होता है? ब्लीचिंग पाउडर यूज़ होता है क्लिनजिंग एजेंट के रूप में, क्लीनिंग करने के लिए, किल जर्म्स को किल करने के लिए। ये वॉशिंग सोडा थोड़े ना, वॉशिंग सोडा को यूज़ करके जर्म्स थोड़े ना मरते हैं। तो इसका आंसर भी यही होगा, C A O C L two original agent है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं फिर हम। ये साइंस की WORKSHEET तो हमारी पूरी हो गई। आज देखते हैं आज की दूसरी WORKSHEET किस चीज़ की है। अरे वाह, आज की तो आपकी दूसरी WORKSHEET मैथ्स की है। और जैसा कि मैंने अपने चैनल पे पोल डाला था तो बहुत सारे बच्चों ने लिखा है कि मैथ्स उनका फेवरेट सब्जेक्ट है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं आपके फेवरेट सब्जेक्ट के साथ। तो आज का टॉपिक है solution of quadratic equation by factorisation method. हालांकि हम फैक्टराइजेशन मेथड की बात बहुत दिनों से कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अब WORKSHEET की फॉर्म में डिस्कस कर लेते हैं। वो कहता है quadratic equation has two zeros and highest power is two. Similarly quadratic equation also has two roots. भाई जिस भी इक्वेशन की हाईएस्ट पावर टू होगी उसके रूट्स भी दो होंगे। A real number alpha is called root of quadratic equation. X is equals to alpha is called solution of equation. मतलब जो भी किसी इक्वेशन का रूट होता है वो उसका सॉल्यूशन होता है। तो प्रैक्टिस करने की बात कर रहे हैं वो साइड पे, तो हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। वो कहता है five into four is twenty and five plus four is nine, minus three plus seven is minus twenty one और minus three plus four is plus seven is four, eight five ज़ा फोर्टी, और कैसे होगा फोर्टी, माइनस का एट माइनस फाइव थ्री। वो कहता है factorisation get factors of A into C, split the middle term, two factors can split the middle term. अब देखिए ये तो बातें बहुत सारी हो गई, सीधा क्वेश्चन देखते हैं।
वो कहता है क्वेश्चन है two x square minus five x plus three. हमने कहा जी इसको सॉल्व कैसे करेंगे? इसको सॉल्व करेंगे, इसका ए निकालेंगे जो कि टू है, इसका बी निकालेंगे जो कि माइनस फाइव है, इसका सी निकालेंगे जो कि थ्री है। फिर करेंगे ए मल्टीप्लाई बाय सी जो होता है टू इंटू थ्री सिक्स, और मिडल टर्म देखेंगे क्या है जो कि है माइनस फाइव। अब इस माइनस फाइव को ब्रेक डाउन करेंगे ऐसे कि जो दो टुकड़े आए उनको मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आ जाए। कैसे हो जाएगा? मैंने करके देखा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन, ये तो नहीं हो सकता। मुझे ये जो ये वाला जो टर्म है ना, ये यहाँ पे चाहिए माइनस फाइव और यहाँ पे चाहिए सिक्स। अब थ्री टू ज़ा फिर सिक्स होता है, लेकिन थ्री प्लस टू फाइव होता है, माइनस फाइव नहीं होता। माइनस कब आएगा? जब माइनस टू माइनस थ्री करूँगा तो आ जाएगा माइनस फाइव, और थ्री इंटू टू तब भी आएगा सिक्स। तो ये मेरे फैक्टर्स बनेंगे, मैंने बना दिया। देखिए टू एक्स का टू एक्स लिखा, जो थ्री था वो थ्री ही रहा, बीच में आ गए ये दोनों number minus two minus three, जिससे मेरे दो फैक्टर बन गए और हमने एक्स की वैल्यू निकाल दी थ्री बाई टू और वन। आगे बढ़ते हैं सीधा। अब वो कह रहा है अगर नंबर बड़ा हो, how to factorise big numbers like three digit और फोर डिजिट नंबर, तो प्राइम फैक्टराइजेशन कर देनी, कोई टेंशन ही नहीं है। प्राइम फैक्टराइजेशन करके सारे फैक्टर्स लिख देने हैं, फिर निकल जाएंगे उसका आंसर आराम से। अब क्वेश्चन करते हैं, सीधा क्वेश्चन में समझने की कोशिश करते हैं। तो क्वेश्चन है ट्राई योरसेल्फ, मतलब आप खुद करके देखना है। तीन क्वेश्चन दे रखे हैं और तीनों के फैक्टर्स हमें बनाने हैं, तो चेक कर लेते हैं एक बार तीनों क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन है hundred x square minus twenty plus one. तो मैंने बीच के नंबर को देखा जी ट्वेंटी, और फर्स्ट और लास्ट को देखा, फर्स्ट था मेरा हंड्रेड और लास्ट था मेरा one, hundred into one hundred, यानी कि इस ट्वेंटी से हंड्रेड लाना है। अब मैं कहता हूँ ट्वेंटी से हंड्रेड कैसे आएगा, तो टेन इंटू टेन हंड्रेड आ गया, और टेन प्लस टेन ट्वेंटी आ गया, तो hundred x minus ten x minus ten x और वन। अब पहले क्या किया कि जो दो टर्म्स थी मेरी, ये हंड्रेड एक्स और टेन एक्स, इनमें देखा कॉमन क्या है, तो जो कॉमन था उसे कॉमन ले लिया, टेन एक्स, अंदर बचा टेन एक्स माइनस वन, और दूसरा minus ten x plus one, तो अंदर बचा टेन एक्स माइनस वन। दोनों फैक्टर सेम हो गए, एक्स की वैल्यू आ गई one by ten. Second question है six x square minus x minus two. अब सिक्स इंटू टू कितना हुआ, ट्वेल्व, तो मैंने फैक्टर ले लिया माइनस फोर प्लस थ्री, और सॉल्व करने पे एक्स की वैल्यू आई माइनस वन बाई टू और टू बाई थ्री। फिर है two x square plus x minus three hundred. अब ये बहुत बड़ा नंबर है, three hundred multiply by two कितना होता है, सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड के बनाए मैंने फैक्टर, और मेरे को आंसर निकला twenty five into twenty four, तो twenty five minus twenty four आ जाएगा वन, और twenty five into twenty four आ जाएगा सिक्स हंड्रेड। फिर टू एक्स, अब देखा कि यहाँ तो टू में और ट्वेंटी फाइव में कुछ कॉमन नहीं आ रहा, तो सिर्फ एक्स कॉमन निकाल लिया, अंदर बचा two x plus twenty five, twenty four और थ्री हंड्रेड में ट्वेल्व कॉमन आया, अंदर आ गया two x plus twenty five. एक ट्रिक ये भी होती है कि अगर आपके दोनों ब्रैकेट के अंदर सेम नंबर नहीं है तो आपने गलत सॉल्व किया है।
फैक्टर, एक फैक्टर आ गया एक्स माइनस ट्वेल्व, एक आ गया two x plus twenty five, एक एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, एक एक्स की वैल्यू आ गई minus twenty five by two. आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब आपका जो अगला क्वेश्चन था, अगर आप देखेंगे तो वो था वर्ड प्रॉब्लम, जिसमें उसने कहा था find two numbers whose sum is twenty seven and product is one eighty two. Sum twenty seven है तो मैंने कहा जी फर्स्ट नंबर है एक्स, अगर सम ट्वेंटी सेवन है तो दूसरा नंबर क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स, और दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आना चाहिए one eighty two. X multiply by twenty seven, twenty seven x, x multiply by x, x square multiply by one eighty two. तो ये हो गया एक्स स्क्वायर को मैं उस तरफ ले जाऊंगा तो x square minus twenty seven x plus one eighty two. अब फैक्टर बनाया जी वन एटी टू के फैक्टर बने फोर्टीन इंटू थर्टीन, तो एक फैक्टर आ गया एक्स माइनस फोर्टीन, एक फैक्टर आ गया एक्स माइनस थर्टीन, एक्स की वैल्यू आ गई थर्टीन, एक्स की वैल्यू फोर्टीन। तो अगर पहला नंबर थर्टीन है तो दूसरा फोर्टीन है, और पहला फोर्टीन है तो दूसरा थर्टीन है। आपके सामने है आपका मैथ्स का सेकंड क्वेश्चन का आंसर, कर लीजिए नोट डाउन फटाफट, फिर बढ़ेंगे आगे अगली WORKSHEET पे। चलिए बच्चों, आपने वर्ड नोट डाउन कर लिया है, हम आगे बढ़ते हैं आज की अगली WORKSHEET पर जो कि है हिंदी की। देखिए आज पाँच तारीख है, राम मंदिर बन रहा है, और यहाँ पे हम आपके पास जो चैप्टर आया, जो WORKSHEET आई, वो भी राम लक्ष्मण परशुराम संवाद की आई। तो क्या है इस संवाद में, ये कविता का सारांश पढ़ लेते हैं पहले। यह अंश रामचरितमानस के बालकांड से लिया गया है। सीता स्वयंवर में राम द्वारा शिव धनुष भंग के बाद मुनि परशुराम को जब यह समाचार मिला तो वे क्रोधित होकर वहां आते हैं। शिव धनुष को खंडित देखकर वे आपे से बाहर हो जाते हैं। राम के विनय और विश्वामित्र के समझाने तथा राम की शक्ति की परीक्षा लेकर अंततः उनका गुस्सा शांत होता है। इस बीच राम, लक्ष्मण और परशुराम के बीच जो संवाद हुआ उस प्रसंग को यहाँ प्रस्तुत किया गया है। परशुराम के क्रोध भरे वाक्यों का उत्तर लक्ष्मण व्यंग्य वचनों से देते हैं। इस प्रसंग की विशेषता है लक्ष्मण की वीर रस से पगी वक्रोक्तियां और व्यंजन शैली की सरस अभिव्यक्ति। तो पढ़ लेते हैं एक बार, जो भावार्थ है सिर्फ भावार्थ को पढ़ेंगे हम। तो भावार्थ में लिखा है कि परशुराम को क्रोधित देखकर श्री राम बोले, हे नाथ, शिव का यह धनुष तोड़ने वाला आपका कोई सेवक ही होगा, इसलिए आपकी यह आज्ञा है, मुझे बताएं क्या आज्ञा है। इस पर क्रोधित होकर परशुराम कहते हैं कि सेवक वह होता है जो सेवा करे, इस धनुष को तोड़ने वाला सहस्त्र बाहु के समान मेरा कोई शत्रु होगा, जिसे, जिसने मुझे युद्ध के लिए ललकारा है। वे फिर कहते हैं कि अच्छा होगा शिव धनुष तोड़ने वाला इस सभा से स्वयं अलग हो जाए, नहीं तो यहाँ बैठे सारे राजा मेरे हाथों मारे जाएंगे।
यह सुनकर लक्ष्मण मुस्कुराने लगे और व्यंग करते हुए बोले कि हमने तो बचपन में खेल खेल में ऐसे बहुत से धनुष तोड़े, लेकिन तब तो किसी ऋषि मुनि को क्रोध नहीं आया। इस पर परशुराम उत्तर देते हैं कि अरे राजकुमार, काल के वश में आकर तुझे बोलने का कुछ होश नहीं, ये कोई मामूली धनुष नहीं है, ये शिव धनुष था, जिसके बारे में सारा संसार जानता था। तो बच्चों, प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि पद में कुछ शब्द रेखांकित हैं, या देखिए सभी शब्द रेखांकित हैं कई। इन रेखांकित शब्दों के अर्थ निम्नलिखित शब्दों में ढूँढने का प्रयास करें और शब्द दे रखे हैं, भंग करने वाला, कोई क्रोध करना, सेवक, शिव धनुष, शत्रु, अलग होना, लक्ष्मण, अपमान करना, बचपन में, इसी जानना, राजपूत, भृगुवंशी के पताका रूप, परशुराम, शिवधनुष, शुभकम, शिवधनुष, आज्ञा, गोसाई, परशुराम के लिए प्रयुक्त। देख लीजिए, मैंने इन सारी लिस्ट को अलग निकाल के और उनका आंसर लिख लिया है। तो ये शंभु धनु का मतलब होता है शिवधनुष, भ्रंग निहारा, भंग करने वाला, को मतलब कोई, आयसु आज्ञा, रिसाई क्रोध करना, सेवक सेवक, अविकरणी अलग करना, शिवधनुष शिवधनुष, रिपु मतलब शत्रु, बिलगाई शत्रु कर्म, लखन लक्ष्मण, लविकाई बचपन में, गोसाई गोसाई जो कि परशुराम के लिए उपयोग किया गया है, यही मतलब इसी, भृगुकुल केतु मतलब भृगुवंश की पताका रूपी परशुराम, नृप बालक मतलब राजपूत, त्रिपुरारी धनु और विदित, इन दोनों शब्दों का मतलब आपके इस क्वेश्चन में नहीं लिखा हुआ। ये शब्द अंडरलाइन कर रखे थे लेकिन मतलब नहीं लिखा था, तो हमने मतलब ऐसे ही छोड़ दिया। अगर आपको आता है तो आप लिखिए। दूसरा प्रश्न जो था वो था कि श्री राम ने शिव धनुष क्यों तोड़ा? अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर लिखो कि उन्होंने धनुष तोड़ा क्यों था। तो आंसर लिखा है जी कि श्री राम ने धनुष तोड़ने की कोई श्री राम के धनुष तोड़ने की कोई मंशा नहीं थी, वो तो बस स्वयंवर की शर्तों का पालन कर रहे थे, धनुष स्वयं ही टूट गया। तीसरा है प्रश्न कि परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूट जाने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए। तो परशुराम के शिव धनुष तोड़ने वाले को शत्रु और शिव धनुष की रक्षा करने वाले को सेवक कहा था, और साथ में ये भी इसी का आंसर है कि परशुराम ने क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने को निम्नलिखित तर्क दिए थे कि ये तो एक साधारण शिव धनुष साधारण धनुष की भांति लगा, इसे राम ने इसे तोड़ा नहीं बल्कि इसको छूते ही स्वयं धनुष स्वयं टूट गया। उन्होंने ऐसे अनेक धनुषों को बालपन में यूँ ही तोड़ दिया था। तो ये उन्होंने अलग-अलग तर्क दिए थे कि धनुष जो टूट गया वो कैसे टूटा। अब देखते हैं अगला प्रश्न। तो पांचवा प्रश्न है, तो तीसरा प्रश्न ये था कि परशुराम जी के अनुसार सेवक कौन है, और चौथा प्रश्न ये था, दोनों के आंसर मैंने आपको बता दिए हैं। पांचवा प्रश्न है कि परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण जो प्रतिक्रियाएँ हुई उसके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषता अपने शब्दों में लिखिए। तो हम देख लेते हैं।
दोनों का लिखा कि परशुराम के क्रोध करने पर राम ने अत्यंत विनम्र शब्दों में धनुष तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा कहकर परशुराम का क्रोध शांत करके उन्हें सच्चाई से अवगत कराने का प्रयास किया। उनके मन में बड़ों के प्रति श्रद्धा और आदर का भाव था। उनके शीतल जल के समान वचन परशुराम की क्रोधाग्नि को शांत कर देते हैं। लक्ष्मण का चरित्र श्री राम के चरित्र से बिल्कुल विपरीत था। उन, वह स्वभाव से उग्र और उद्दंड था। वे परशुराम को उत्तेजित एवं क्रोधित करने का कोई अवसर नहीं छोड़ते थे। उनकी व्यंग्यात्मकता से परशुराम आहत हो उठते हैं, उन्हें मारने के लिए उद्यत हो जाते हैं तथा सभा में उपस्थित लोगों को भी ये सब कुछ अनुचित लगा। चलिए फिर आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। आपने सूरदास के पद की पिछली कार्यपत्रिका को पढ़ा, समझा, व हल भी किया। हाँ जी, किया था। सूरदास के पद कौन सी भाषा में थे? ब्रिज भाषा में थे। क्या आप तुलसीदास रचित राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पढ़ रहे हैं? अभी तो पढ़ा है। ये पद कौन सी भाषा में है? तो ये अपने माता पिता और शिक्षकों की सहायता से बताइए। तो देखिए, लिखा है कि तुलसीदास की भाषा सरल, सहज, सरस और अत्यंत लोकप्रिय भाषा है। वे रस सिद्ध और अलंकार प्रिय कवि। रामचरितमानस की जो भाषा है वो है अवधि भाषा, जबकि सूरदास की भाषा थी ब्रिज। तो बच्चों, आपकी आज की WRKSHEET सॉल्व हो गई है। अगर आपको WRKSHEET अच्छी लगी हो तो इस WRKSHEET के सोल्यूशन को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। हम आपसे कल फिर मिलेंगे कल की वर्कशीट्स के साथ। तब तक के लिए stay healthy and stay safe.